दिल्ली पुलिस की कार्यवाही को गैर कानूनी बताते हुए ये है मशूर वकील महमूद प्राचा दिल्ली पुलिस ने 39 दिल्ली में हुई हिंसा और सी ए अंदोलन से जुड़े केस को समभाल रहे वकील महमूद प्राचा के दफ्तर पर आच्छा पमारा अपने वारंट में पुलिस ने दावा किया कि वो प्राचा के फर्म की अधिकारी कीमिल आईडी के आउटकमिंग दस्तावेजो और मेटा डिटा की खोज कर रही है पुलिस ने रेड के साथ ही महमूद प्राचा के कम्प्यूटर को अपने कबजे मिलेने की बात कही है इससे पहले सुप्रीम कोट के वकील महमूद प्राचा ने आरोप लगाया था कि उनके संपर्क में आने वाले लोगों को पुलिस परेशान कर रही है पत्रकार अदित्यमेनन ने ट्विटर पर एक वीडियो साजा किया है जिसमें महमूद प्राचा दिली पुलिस वालों को कानून की भाषा समझा रही है अगर माले आटिस्क नहीं निकलती तो सिल लेता हूं सब सीज़ कर लेकिन यह और के खिलाफ है सब इसको बैस नम एक आपको कह रहा हूं कि हम ले लाई हम करना नहीं चाहते है मैं कह रहा हूं मुझे उधा के लिए लेकिन अधानी रिश्चन में नहीं चाहते है आपको बता दें कि महमूद प्राचा ओल इंडिया मुस्लिम परस्टन लोग बोर्ड के सदस्से हैं और सुप्रीम कोट के वकील है साल 2019 के दिसंबर महिने में जामिया मिलिया इसलामिया के चात्रों पर पुलिस ने कारवाई की थी तब महमूद प्राचा सुप्रीम कोट जाने वाले कई वकीलों में से एक थे महमूद प्राचा भीमादमी चीफ चंदर शेखर आसाद की भी पैरवी कर चुके हैं ब्यूरो रिपोर्ट दशूद्र